दो साल से जादा समय से चल रहे रूस युक्रेन युद्ध में कई ऐसे पड़ावाएं हैं जहां जंग की दिशा बदलती हुई नजर आई इस जंग का कारण कभी जेलेंस्की की जित को बताया गया तो कभी इसे पुतिन की शाक का नाम दिया गया जंग में बीटते समय के साथ युक्रेन को कई ऐसे परिस्थितियों से होकर गुजरना पड़ा जब ऐसा लगा कि अब पुतिन अपनी जीत की कसम पूरी कर लेंगे क्योंकि ये वो वक्त था जब युक्रेन को हत्यारों और फंड की कमी से गुजरना पड़ रहा था और उसकी सहायता वाली फाइलें पेंटागन में अटकी हुए थी ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि बीटते हुए समय के साथ युक्रेन पर कई पश्यमी देशों का भरोसा कम हुआ और उसकी हत्यारों की सप्लाई में कमी देखे जाने लगी खास कर जब रूस ने अवदिव का शोहर पर अपना कबजा जमाया उसके बाद मानो पश्यमी देशों का भरोसा युक्रेन से उठी गया है इस दोरान ऐसी कई रिपोर्ट्स आई जिन में दावा किया गया कि वाशिंग्टन और युक्रेन के बीच रिष्टों में खटास आ गई है क्योंकि लगातार बड़े पैमाने पर हर तरह से मदद के बाद भी युक्रेन रूस को छकाना तो दूर अपने कबजाय हुए इलाकों से रूसी फॉज को पीछे भी नहीं ढगिल पा रहा था और करीब लंबे समय के बाद जब एक बार फिर से युक्रेन को अमेरिका समेथ तमाम नाटो देशों का समर्थल मिनने लगा है बादेन ने युक्रेन को मदद पहुचाने के लिए 61 बिलियन डॉलर की मदद की है साथी एर डिफेंस सिस्टम और आधोनिक हथियार देने का ऐलान भी किया है इस सब के बीच रूस की खूफिया एजंसी ने ऐसा दावा किया है जिसे जानकर जेलंस्की के पैरो तले जमीन खिसक जाएगी दरसल रूसी खूफिया एजेंसी ने दावा किया है कि युक्रेन के पश्चिमी समर्थकों ने जलेंस्की के स्थान पर किसी और की तलाश करने के प्रयास तेज कर दिये हैं रिपोर्ट में बताया गया कि अमेरिका और यूरोपीय संग युक्रेन में लंबे समय से शल रहे जंग और जलेंस्की के नेत्रत्व में जंग समाप्त करने में असफलता से बेहग चिंतित है फिलहाल के लिए पश्यमी देश जलेंस्की को अभी बरदाश करेंगे क्योंकि वह युद्ध की वित्तिय योजनाओं से चुड़े हैं जो की कीव साशन और पश्यम हत्यार निर्माताओं को भारी मुनाफा दे रहा है खूफी आइजंसी ने अपनी रिपोर्ट में बताये कि जंग की शुरुवाती महीनों में जलेंस्की के लिए समर्थन का फ्रतिशत 80 से उपर था जो अब घट कर 17 हो गया है और ये लगातार घट रहा है ऐसे में पश्यमी देश जलेंस्की के विकल्प के रूप में किसी की तलाश कर रहे हैं जो इस जंग को एक निरनायक मोड पर लाने में सक्षम हो सके इसी कड़ी में पश्यम युक्रेन के पूर्व राश्रपती पेट्रो पोरिशेंको और कीव के मेर विटाली कलिट्सको के साथ जलेंस्की के चीफ ओफ स्टाफ एंड्री यर्मक से संपर्क साथ चुका है इसके साथ ही युक्रेन के पूर्व सीर्श सेने कमांडर जनरल वालेरी जालूजनी और युक्रेन सांसत के पूर्व अध्यक्ष दिमित्री रजुम कोव भी जलेंस्की के विकल्प के तौर पर देखे जा रहे हैं रिपोर्ट में दावा किया गया कि जब फ्रंट लाइन पर जन्ग में युक्रेन की स्थिती बिगड़ने लगेगी और लीडर बदलने की बात तूल पकड़ेगी तभी पश्चमी देश जलेंस्की को हर मोर्चे पर दोशी ठहराते हुए अपना ये दाव चल देंगे बता दे कि मई महीने में जलेंस्की का कारेकाल समाप्त हो गया है लेकिन वे अपने पद पर बने हैं जिससे कानूनी तोर पर विवाद बढ़ा लेकिन जलेंस्की ने मार्शल लॉग का हवाला देते हुए राश्च्पती चुनाव कराने से इंकार कर दिया एक तरफ तो अमेरिका समेथ पूरा पश्चिमी खेमा नाटो समिट में युक्रेन के साथ नजर आया लेकिन परदे के पीछे क्या नया पक रहा है इसका अंदाजा रूसी खूफिया रिपोर्ट से पता चलता है हाला कि रूसी की इस रिपोर्ट पर युक्रेन या फिर पश्चिमी खेमे की तरफ से अभी कोई सफाई नहीं दी गई है लेकिन यहाँ यह बात साफ है कि जब पहले भी पश्चिम को जेलंस्की के नेत्रित्व पर संदे हुआ था तब युक्रेन की मदद में कमी आय थी और इसलिए रूसी की खूफिया रिपोर्ट ने अटकलों का बाजार गरम कर दिया है कि यदि जेलंस्की वक्त रहते अपने आपको साबित नहीं कर सके तो क्या वाकई में उनके बदले युक्रेन में एक नए लीडर को पश्चमी खेमे से समर्थन दिया जाएगा